हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? दोस्तों आप सभी लोग का यहाँ पे रहमान सर का सेट चलाया जा रहा है। आपका सेट नंबर वन आपका अपलोड कर दिया गया है। आज की वीडियो में हम देखें देखने वाले हैं सेट नंबर टू। ठीक है, इसको आप शुरू से अंत तक देखिएगा, सभी प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण बन जाता है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है इसको हम देख लेते हैं। कहता है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है कौन से तारीख को, बताइएगा। राष्ट्रीय विज्ञान जो दिवस है ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन बी अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे देखते हैं। इसमें बोला गया है कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा आपका सुमेलित नहीं है, कौन सा आपका इसमें है जो आपका सुमेलित नहीं है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी फुलरिन्स फ्लोरीन युक्त कार्बन युक्ति, जो आपका कार्बन यौगिक है ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न क्या है, ये भी आपका वही है, मिलान ही करके बताना है। तो चलिए देख लेते हैं सूची वन और सूची, सूची टू को अच्छे से देखेंगे हम यहाँ पे। इसमें बोला गया है कि आपका सूची वन और सूची टू को मिलान करके बताना है। तो चलिए हम देख लेते हैं। आर्सेनिक 74 जो है आपका चला जाएगा ट्यूमर, कोबाल्ट 60 जो है आपका चला जाएगा कैंसर, और आयोडीन 131 ये आपका चला जाएगा थायराइड ग्रंथि सक्रियता, और सोडियम 24 जो है ये आपका चला जाएगा, याद रखिएगा किसमें चला जाएगा, तो रक्त रक्त व्यक्ति क्रम में चला जाएगा। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन मनुष्य द्वारा निर्मित आनुवांशिक रूप से अभियांत्रिक अभियांत्रित प्रथम जीवित जीव हैं। चलिए बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए डॉली सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पांचवा कहता है कि स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु, आगे देख लेते हैं इसमें क्या लिखा गया है। चलिए बताइएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोहे और क्रोमियम का। क्या हो जाएगा? लोहे और क्रोमियम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लौंग है, बताइए लौंग एक प्रकार से क्या है। तो सभी को पता होगा लौंग एक प्रकार से बंद कलिका है। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित यानी निम्नलिखित ग्रहों को उनकी सूर्य से दूरी के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करके बताइए। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर हो जाएगा आपका, याद रखिएगा ए हो जाएगा, यानी पृथ्वी, पृथ्वी के बाद आपका यहाँ पे दिखाया तो बृहस्पति, बृहस्पति के बाद आपका यूरेनस, फिर आपका यहाँ पे प्लूटो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जाता है किससे? निकट दृष्टि दोष, तो याद रखिएगा अवतल लेंस प्रयुक्त करके। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माँ और शिशु के बीच गले लगना या चूमना निम्न हार्मोन में किसके मोचन को प्रेरित करता है? तो आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपने हंड्रेड क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही किया है। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यानी नाइट्री नाइड्री नेलिन हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है तो आप आंसर याद रखिएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, पानी में चीनी का घुलना, पानी में चीनी का घुलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पोटेशियम अल्पता से संबंध है? अल्पता से संबंध है तो आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, निम्न रक्तचाप हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हम बारह देखेंगे, यहाँ पे जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। इसमें बोला गया है कि ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित कंप्यूटर से टर्मिनल को टेलीफोन लाइन पर संप्रेषित करती है, वो आपका पूछा गया कौन है। तो इस प्रकार से सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, मॉडेम। क्या हो जाएगा? मॉडेम सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कोई प्रतिक्रिया नहीं होती है, जब भाप जो आपका जब भाप होता है गुजरती है किसके ऊपर से, किसके ऊपर से? तो आप सभी लोग आंसर याद रखिएगा, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा एल्यूमिनियम के। क्या हो जाएगा? एल्यूमिनियम के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन आपका सुमेलित नहीं है? तो आपका हो जाएगा आंसर डी, ये आपका सुमेलित नहीं है। जो आपका सही है उसको हम देख लेते हैं। नील हरित शैवाल आपका जय उर्वरक, क्रायोसोपा आपका माहो नियंत्रण हो जाएगा, बायो 902 सरसों का कायक्लोन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे सुमेलित कौन सा नहीं है तो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघटय होता है, विद्युत अपघटय होता है तो ये आपका होता है ऑप्शन सी अमोनियम क्लोराइड। क्या हो जाएगा? अमोनियम क्लोराइड हो जाएगा। इसमें आपका मिलान करके बताना है क्वेश्चन नंबर सोलह का। तो क्वेश्चन नंबर सोलह हम देख लेते हैं। तो इसमें देखिए सोलह का देखा जाए तो आपका यहाँ पे देखा जाए तो रेटिनॉल जो है आपका चला जाएगा मानसिक व्याधि, क्या हो जाएगा? जो आपका रेटिनॉल है आपका चला जाएगा किसमें, तो तीसरे में चला जाएगा, यानी नेत्र सूख कर लाल हो जाना। और जो आपका टोकोफेरॉल है ये आपका चला जाएगा इसमें बंधता में चला जाएगा। और साइनोकोबालामिन जो है आपका चला जाएगा पहले में, यानी घातक रक्त रक्ताल्पता हो जाएगा। और जो आपका बचता है पिरिडॉक्सिन, ये आपका चला जाएगा मानसिक व्याधि। इस प्रकार से आप इसको अच्छे से मिला सकते हैं। अगला प्रश्न है कि डायनेमो पूछा गया है, डायनेमो। तो आंसर याद रखिएगा, डायनेमो आपको यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन पूछा गया है। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी थोरियम। क्या हो जाएगा? थोरियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आकाश नीला लगता है ऐसा क्यों, ऐसा किस लिए? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्णन होता है। तो इस प्रकार से आपका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक माइक्रोन बराबर है किसके, एक माइक्रोन किसके बराबर है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी एक बटा एक हज़ार मिलीमीटर हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदियों में से कौन अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है तो आंसर याद रखिएगा, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राइन सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मैथ्स का क्वेश्चन है तो आप इसको अच्छे से लगा सकते हैं, तो इसका आंसर आप मैं बता दे रहा हूँ, आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखेंगे। कहता है कि कालीकट के, याद रखिएगा, कालीकट के निकट प्योली प्योली में खेद प्योली में खेल कूद अकादमी स्थापित किया गया है किसके द्वारा? तो ये आपका जो स्थापित किया गया है ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, कपिल देव के द्वारा किया गया है, डी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की सरकार ने उन्नीस सौ सरकार ने दो हज़ार इक्कीस बाईस की अवधि के दौरान कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए कितनी राशि निर्धारित किया है? बताइएगा, ये कितनी राशि निर्धारित किया गया है? तो यह किया गया करीबन देखा है तो आपका पैंतीस हजार करोड़ रुपया हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार सेवा क्षेत्र का भारत के सकल संवर्धित मूल्य में कुल कितने प्रतिशत का योगदान है? कुल कितने प्रतिशत का योगदान है? तो याद रखिएगा चौवन प्रतिशत हो जाएगा। ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय सेना ने 100 फीट लंबा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज कहाँ पर स्थापित किया है? अच्छा प्रश्न है, करंट अफेयर का है, तो याद रखिएगा आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर। क्या हो जाएगा? जम्मू कश्मीर। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि अफगानिस्तान की संसद को क्या कहते हैं? अफगानिस्तान के संसद को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपका ऑप्शन सी सोरा। क्या कहा जाता है? सोरा। ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है तो मैं आपको ऑप्शन का आंसर बता दे रहा हूँ क्वेश्चन का, तो इसका हो जाएगा आंसर आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की पहली बार कौन सा खेल टोक्यो ओलंपिक 2020 में खेला गया है? तो देखा जाए तो आपका स्केट बोर्ड हो जाएगा, कराटे हो जाएगा, सर्फिंग ही हो जाता है। इस प्रकार से आपका आंसर डी हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? ये अच्छा प्रश्न है, पहले भारतीय पूछा गया है। चलिए बताइएगा। तो पहले भारतीय याद रखिएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी विनोबा भावे सही आंसर हो जाएगा। इसको आप अच्छे से नोट डाउन कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपका थर्टी वन का मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसका मैं आपको आंसर बता दे रहा हूँ, आपका यहाँ पे चार परसेंट हानि होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे, थर्टी टू देखते हैं। इसमें इसमें बोला गया है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? कितने प्रतिशत की यहाँ पे गिरावट देखने को मिला है? तो करीबन देखा तो सेवन पॉइंट थ्री परसेंट हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आपका बोला गया है कि ये भी आपका वही है, मैथ्स का ही क्वेश्चन है, तो एक बार कर से इसका आंसर देखा जाए तो आपका बी सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कहा गया कि अल जजीरा अल जजीरा है एक प्रकार से क्या? तो ये अच्छा प्रश्न है, अल जजीरा याद रखिएगा, ये एक प्रकार का टेलीविज़न चैनल है, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? याद रखिएगा, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? तो आपका अल बरूनी था, ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। ये आपका थर्टी सिक्स में आपका मिलान करके बताना है, तो इसको हम अच्छे से देख लेते हैं इसमें क्या मिलान किया जाएगा। तो देखा जाता है आपका जो भील है, याद रखिएगा राजस्थान हो जाएगा, भील जो है आपका हो जाता है राजस्थान। जो आपका संथाल है आपका चला जाएगा झारखंड, राजी जो है आपका चला जाएगा उत्तरांचल, और जो आपका लेप्चा है आपका चला जाएगा सिक्किम। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है, बताइए। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए पतंजलि। क्या हो जाएगा? पतंजलि। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस भारतीय सुरक्षा बल ने गांडीव, याद रखिएगा गांडीव नामक आतंकवाद विरोधी अभ्यास किया है? अच्छा प्रश्न है और ये आपका करंट अफेयर का है। तो आंसर याद रखिएगा आपका नेशनल सिक्योरिटी गार्ड हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सोमेश्वर श्रेणी का विस्तार बिहार के किस जिले में है? सोमेश्वर श्रेणी का विस्तार पूछा गया है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पश्चिमी चंपारण। क्या हो जाएगा? पश्चिमी चंपारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? देव समाज का संस्थापक जो है निम्न में से कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी विश्व नारायण अग्निहोत्री हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे, यानी विश्व नहीं, शिव शिवनारायण अग्निहोत्री, ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार की सबसे प्राचीन परियोजना कौन सा है? तो बिहार की सबसे प्राचीन परियोजना पूछा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोन परियोजना। क्या हो जाएगा? सोन परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिटकॉइन को आधिकारिक करेंसी के रूप में दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश निम्न में से कौन बन गया है? तो आंसर याद रखिएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी अल सल्वाडोर हो जाएगा, डी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कौटिल्य महामंत्री थे किसके सम्राट काल में? तो आपका यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो ऑप्शन देखिए आपका यहाँ पे ये ऑप्शन चार ऑप्शन दिया गया है, तो चलिए बताइएगा। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। आंसर आप सभी लोग नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त काल में किसने, गुप्त काल में किसने आयुर्विज्ञान विषयक रचना किया है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सुश्रुत सुश्रुत हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में क्रियान्वित किया गया था? यानी किसके शासनकाल में ये शुरू हुआ था, ये आपका पूछा गया, किसने खत्म किया था ये नहीं पूछा गया है, तो कंफ्यूज नहीं होइएगा। ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन बी लॉर्ड कैनिंग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्तकालीन रजत मुद्राओं को नाम दिया गया था क्या? क्या नाम दिया गया था? तो ये नाम दिया गया था आपका ऑप्शन सी रूपक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रूपक आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि चार देशों के केंद्रीय बैंकों ने डिजिटल मुद्रा योजना शुरू किया है, इनमें से कौन सा देश शामिल नहीं है? इनमें कौन सा देश है जो आपका शामिल नहीं है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी भारत आपका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि एलिफेंटा की गुफाओं निम्न धर्मों के मतावलंबियों के उपयोग के लिए आ, उपयोग के लिए काटकर बनाई गई थी, वो किसके लिए बनाया गया था, यानी कौन से धर्म के लिए बनाया गया था? तो याद रखिएगा शैव धर्म के लिए बनाया गया था। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है तो मैं आपको इसका आंसर बता दे रहा हूँ। इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस ग्रंथ में संकलित है, बताइएगा। जो आपका वंदे मातरम या ये किसके द्वारा गाया गया था, तो सभी को पता होगा रचना किसका है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आनंद मठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिनव भारत का गठन किया था किसने? तो अभिनव भारत सभी को पता होगा, आपका हो जाएगा answer option D, B D Savarkar हो जाएगा। डी आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखेंगे अगला प्रश्न क्या है। क्वेश्चन नंबर हम बावन देखेंगे, इसमें आपका मिलान करके बताना है। कुछ इसमें बोला गया है कि बोला गया है कि निम्नलिखित कथनों में से या फिर निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित है। यहाँ पर लेखक दिया गया है और आपका यहाँ पे पुस्तकें दिया गया है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी Rafiq Zakaria the man who divided India हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका आंसर यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि वाणिज्य मंत्रालय की एक विज्ञप्ति के अनुसार 2020-21 के दौरान भारत के कृषि और संबद्ध उत्पादकों के नियता निर्यात में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो ये सब आपका करंट अफेयर का है, तो आंसर याद रखिएगा सत्रह दशमलव तीन चार प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में गंगा नदी में दक्षिण दिशा में मिलने वाली नदियों में कौन नहीं है? तो कौन आपका नहीं है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी सोन नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में महिला अधिकारिता पर जी ट्वेंटी मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आपका कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो ये आपका इटली में किया गया था। कहाँ पर? इटली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया था उनका नाम क्या था? उनका नाम अच्छा है, याद रखिएगा, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आंसर याद रखिएगा वेब मिलन। क्या हो जाएगा? वेब, वेब मिलर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रार्थना याचना तथा विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? तो ये आरोप लगाया गया था, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक हो जाएगा, बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कैबिनेट मिशन यानी 1946 का सदस्य नहीं था? तो ये सभी को पता ही होगा, ऑप्शन के हिसाब से आप आंसर कर पाएंगे। तो आपका देखा जाए तो आपका ए बी अलेक्जेंडर हो जाएगा, पैथिक लॉरेंस हो जाएगा, स्टेफोर्ड क्लिप्स हो, क्रिप्स हो जाएगा, लेकिन आपका लॉर्ड वेवेल इसमें नहीं होगा। तो तीनों का नाम याद रखिएगा, इसी तरीके से आपका क्वेश्चन बनता है। अगला प्रश्न है कि किस राज्य की वाटर, किस राज्य की वाटर ब्यूरियल को सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है?
तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने दुनिया भर के किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है? थोड़ा बहुत आप सभी लोग को दिख नहीं रहा होगा तो आप क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इफको हो जाएगा। इफको आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि 1940 में संचालित व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन में प्रथम सत्याग्रही कौन था? तो प्रथम यहाँ पर सत्याग्रही पूछा गया है, तो सही आंसर हो जाएगा आपका 61 का क्या हो जाएगा? तो आपका ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, विनोबा भावे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा तो क्वालिटी बढ़ा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंट अच्छा नहीं आया है। बोला गया कि उस भारतीय पुरुष मुक्केबाज का नाम बताइए जिसने एशिया यानी एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में इक्यानवे किलोग्राम वर्ग में स्वर्ण पदक जीता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी यानी संजीत कुमार हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन चौरी चौरा कांड की वास्तविक तिथि है? तो आपको डेट याद होना जब बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि सभी को सन याद होता है 1922 में, लेकिन बहुत लोगों को कम याद होता है 5 फरवरी 1922, जिसको याद होगा वो आंसर कर दिया होगा। अगला प्रश्न है कि एक साप्ताहिक के रूप में यंग इंडिया का शुभारंभ किया था किसने? याद रखिएगा साप्ताहिक के रूप में पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर एक सेकेंड, हाँ सही है, हमको लगा 84 है। चलिए बताइए, तो 64 का आंसर बता, बताया जाए तो इसका आपका हो जाएगा option A home rule party हो जाएगा, यानी होम रूल पार्टी ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है किसको? तो चलिए ऑप्शन आपको और दिखा लेते हैं, दो ऑप्शन देख लीजिए, उसके बाद दो ऑप्शन आपका ऊपर दिया गया है, दो ऑप्शन आपका यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए बताइएगा, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, भारत के सर्वोच्च न्यायालय को ये सौंपा जा सकता है। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है। तो ये ना अधिकार नहीं देता है, सभी को पता है, राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति ये राष्ट्रपति द्वारा नहीं होता है, आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अगला प्रश्न अच्छा प्रश्न है। इसमें बोला गया कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी आगे उनकी आगे व्याख्या की गई है। चलिए बताइएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, मूल अधिकारों, राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्यायों में। तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन यानी भारतीय संविधान के लिए जो प्रथम संशोधन विधेयक हुआ था ये आपका कब हुआ था? तो याद रखिएगा ये आपका उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक संवैधानिक संशोधन मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है?
तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, चौवालीसवां संविधान संशोधन हो जाएगा आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कहता है कि सरकारों द्वारा, याद रखिएगा एक सेकंड अच्छे छोटा कर लेते हैं, सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में उल्लेखित है? तो ये कौन से अनुसूची में उल्लेखित है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, सातवीं अनुसूची। क्या हो जाएगा? सातवीं अनुसूची। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जोखिम भरे उद्योगों में बाल श्रम का उपयोग निश्चित किया गया था किसके द्वारा? तो ये आपका किया गया था, याद रखिएगा, उपयुक्त सभी तीनों के द्वारा, यानी भारत के संविधान द्वारा 10 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे के सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय द्वारा और संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पे आंसर डी हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, इसको हम देख लेते हैं। कहता है कि 72 कहता है कि निम्नांकित महानगरों में से किसका लिंगानुपात अधिक है, अधिकतम है? तो आप बताइएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, चेन्नई सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आईआईटी, किस आईआईटी के वैज्ञानिकों और दिल्ली के विश्वविद्यालय के फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज ने एक जीवित पौधे आधारित यानी वायु शोधक और आपका यूब्रीथ लाइफ विकसित किया है, जो इंडोर जो इंडोर स्थानों में वायु शोधन प्रक्रिया को बढ़ाता है। तो इस प्रकार से सही आंसर हो जाएगा आपका 73 का ऑप्शन डी, आईआईटी रोपड़ और आईआईटी कानपुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित प्रस्तावों में से किसका संदर्भित संबंध संघीय बजट से है, संघीय बजट से है। तो आंसर याद रखिएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, कटौती प्रस्ताव। क्या हो जाएगा? कटौती प्रस्ताव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन आपका सुमेलित है, कौन सा आपका यहाँ पे सुमेलित है। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, संविधान की धारा जो आपका तीन सौ बावन दिया गया है आपात स्थिति घोषणा से है। सो ऑप्शन आपका 75 का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काली मुद्रा यानी काली मुद्रा क्या है? तो काली मुद्रा एक प्रकार से देखा जाए तो यह अवैध आय है जिस पर आयकर नहीं दिया जाता है, ठीक है, इसी को कहा जाता है ब्लैक मनी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 77 देखेंगे। इसमें बोला गया है कि भारत में राज्यों के अवस्थापना सुधार के लिए ऋण एवं अनुदान निम्नलिखित में से किस एक संस्था द्वारा दिए गए हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, विश्व बैंक आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न है कि रायमोना, रायमोना किस राज्य का छठा राष्ट्रीय उद्यान बना है? ये आपका करंट अफेयर का है तो आप सब लोग याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, असम सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में 2020 में किस तिथि को वृहद पैमाने पर मानव श्रृंखला का आयोजन किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, 19 जनवरी। क्या हो जाएगा? 19 जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के ग्लोबल लिविबिलिटी लिविबिलिटी इंडेक्स 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे रहने योग्य यानी सबसे रहने योग्य शहर कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर 80 का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ऑकलैंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑकलैंड आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का प्रतीक कौन सा जानवर है? कौन सा जानवर है प्रतीक पूछा गया है, तो याद रखिएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा जाइंट पांडा। क्या हो जाएगा? Giant panda. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में फोर्ब्स की विश्व के सर्वश्रेष्ठ बैंकों की 2021 की सूची में, 2021 की सूची में किस बैंक को रखा गया है? तो दोस्तों बताइएगा आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी डीबीएस बैंक। क्या हो जाएगा? DBS bank. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संघ सरकार के निम्नलिखित बजट घाटों पर विचार कीजिए। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी दो एक तीन, यानी राजकोषीय घाटा। उसके बाद आपका यहाँ पे हो जाएगा प्रारंभिक, फिर आपका यहाँ पे हो जाएगा आगम घाटा। यहाँ पे बोला गया है कि इनकी मात्रा का घटता हुआ क्रम बताना था, तो इस प्रकार से आंसर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रेट आर्टियन यानी ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? ग्रेट आर्टिजियन बेसिन किस देश में अवस्थित है? तो बताइएगा। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यानी ऑस्ट्रेलिया सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिकीय तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है? तो चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। चलिए बताइएगा, इसका ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी सामुद्रिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सामुद्रिक। अब यहाँ पे देखिए आपका 86 का मिलान करके बताना है, तो हम इसमें देख लेते हैं इसमें आपका क्या मिलान करना है। चलिए 86 है ना, तो इसको हम अच्छे से देखेंगे। तो देखा जाए तो आपका जो बर्लिन है आपका चला जाएगा स्प्री, याद रखिएगा स्प्री। लाहौर आपका चला जाएगा रावी, न्यूयॉर्क जो है आपका चला जाएगा हडसन, और जो आपका रोम होता है ये आपका चला जाएगा टाइबर। तो नगर और नदी दिया गया था किसके किनारे क्या है, तो इस प्रकार से इसका आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लक्षद्वीप टापू अवस्थित है। लक्षद्वीप जो टापू है ये आपका अवस्थित है, तो ये आपका है दक्षिणी यानी दक्षिण पश्चिमी भारत में है, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली अवस्थित है। संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली अवस्थित है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कैलिफोर्निया में। क्या हो जाएगा? कैलिफोर्निया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीदरलैंड की नीदरलैंड की किस महिला धावक ने दस हजार मीटर की दूरी उनतीस, यहाँ पे करीबन दिया गया उनतीस मिनट छः, उनतीस यहाँ पे दिया गया है, करीबन यहाँ पे उनतीस मान के चलिए आधा घंटा आप मान सकते हैं यहाँ पे दस, अच्छा दस हज़ार मीटर है यहाँ पे, है ना। तो ये आपका सेकंड में दिया गया है उनतीस मिनट यहाँ पे छः सेकंड है, यहाँ पे दस हज़ार मीटर तो को पूरा करने के लिए विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है। तो करीबन आप यहाँ पे देख सकते हैं दस किलोमीटर है, तो क्या होगा बताइएगा। तो इसका सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, याद रखिएगा करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, याद रखिएगा सिफान हसन। अच्छा प्रश्न है, भूलिएगा नहीं, एग्जाम में आ सकता है। कुल्लू घाटी जिन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है वो आपका पूछा गया है, तो कुल्लू घाटी याद रखिएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा धौलाधर तथा पीर पंजाल हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कहवा तो कर्नाटक, आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नांकित नगरों में से कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? तो कर्क रेखा पे तो आप सभी लोग को पता ही होगा, आपका यहाँ पे गांधीनगर जो दिया गया है आपका उत्तर बी हो जाएगा, यानी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तस्लीमा नसरीन लेखिका नहीं है किसकी? तस्लीमा नसरीन, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी अमार सोनार बांग्ला। सभी को पता है ये आपका आंसर हो जाएगा, ये आप भूलिएगा नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा एक ओजोन परत की क्षीणता के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी नाइट्रस ऑक्साइड। क्या हो जाएगा? नाइट्रस ऑक्साइड इसमें आपका नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो कौन आपका एक सुमेलित नहीं है? तो आपका ऑप्शन ए सुमेलित नहीं है, जो सही है उसको हम देख लेते हैं। आपका यहाँ पे बोला गया है हिंडाल्को आपका पिपरी और नालको आपका भुवनेश्वर और एच सी एल आपका खैत्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बड़ी लाइन की दो पटरियां, बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच की दूरी होती है कितना फीट? तो ये आपका कितना फीट होता है? तो करीबन साढ़े पाँच फीट होता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है, तो ये आपका पाया जाता है ऑप्शन बी शांत घाटी में। क्या हो जाएगा? शांत घाटी में। नेक्स्ट है भारतीय नौसेना द्वारा M H sixty Romeo helicopter किस देश से खरीदा जा रहा है? तो ये आपका अमेरिका से खरीदा जा रहा है, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से सही सुमेलित कौन सा है, बताइएगा कौन आपका सही सुमेलित है? तो आपका कंवर झील पक्षी अभ्यारण्य आपका बेगूसराय हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आखिरी प्रश्न बोला गया है कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर का दर्जा देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये आपका करंट अफेयर का प्रश्न है, तो याद रखिएगा अल सल्वाडोर हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सब लोग का यहाँ पे मैंने 100 क्वेश्चन समाप्त कर दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी कर दिया कीजिए ताकि और भी लोग देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।